Hello dear students, welcome to smart knowledge. प्यारे बच्चों, mid term exam class 10 subject रहेगा science. पेपर सॉल्व करेंगे, time allowed 3 hours, maximum marks रहेंगे 80। सबसे पहले आपको सामान्य निर्देश दिए गए हैं, तो आप यहाँ से देख सकते हो जनरल इंस्ट्रक्शंस। इंग्लिश और हिंदी मीडियम दोनों में साथ साथ डिस्कस करेंगे। देखिए, सबसे फर्स्ट है खंड अ, तो पहले कुछ क्वेश्चन हिंदी में देखेंगे, उसके बाद इंग्लिश मीडियम में। प्रत्येक प्रश्न 1 से 20 में दिए गए 4 विकल्पों में से सबसे उपयुक्त विकल्प चुनकर आपको लिखना है। निम्नलिखित में से कौन सा परिवर्तन ऊष्माक्षेपी प्रकृति का है? तो ऊष्माक्षेपी प्रकृति यानी जिसमें से ऊष्मा निकलेगी, तो शाक सब्जियों का विघटित होकर कंपोस्ट बनना ऊष्माक्षेपी प्रकृति का है। निम्नलिखित रासायनिक समीकरण को संतुलित करने के लिए क्रमशः गुणांक एक्स वाई का मान क्या होगा? तो एक्स का मान 4 रहेगा और वाई का मान 2 रहेगा। निम्न अभिक्रिया में किसका उपयोग श्याम श्वेत फोटोग्राफी में किया जाता है? तो सिल्वर क्लोराइड, सिल्वर ब्रोमाइड की जो रिएक्शन होती हैं, ठीक है, उसका प्रयोग श्याम श्वेत फोटोग्राफी में किया जाता है। बी इसका सही राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 4 है, नीचे दी गई तालिका का अध्ययन करें और सही विकल्प चुनना है। तो सही विकल्प इसमें क्या रहेगा? सोडियम एसीटेट जो होता है, ठीक है, सोडियम एसीटेट का फॉर्मूला क्या है? C H three C double O N A, C H three C double O N A. तो इसमें जो मूल अम्ल है वो क्या रहेगा? C H three C W H होता है और मूल क्षार जो है वो एन ए ओ एच रहेगा। क्लियर? तो ये बनता है सोडियम एसीटेट। तो इसका सी जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट देखिए, सेक्शन ए दिया गया है, इंग्लिश मीडियम में देखेंगे। Which among the following change are exothermic in nature? तो decomposition of vegetable matter into compost, this change is exothermic in nature. उसके बाद है, in order to balance the following chemical equation the value of the coefficient x and y respectively. X की वैल्यू 4 हो जाएगी, वाई की वैल्यू 2 हो जाएगी। Which of the following reaction is used in black and white photography? तो सिल्वर क्लोराइड की रिएक्शन जो है ब्लैक एंड वाइट फोटोग्राफी में यूज़ की जाती है। B is the right answer. उसके बाद इसमें आपको सोडियम एसीटेट जो है, इसमें पेरेंट एसिड क्या है? एसिटिक एसिड, और पेरेंट बेस क्या रहेगा? Sodium hydroxide. Nature of salt क्या हो जाएगा? बेसिक हो जाएगा। तो C is the right answer. नीचे दी गई तालिका में कौन सा विकल्प सही है, तो ये आपको बताना है। तो इसके अंदर कौन सा विकल्प सही है, तो इसमें देखिए जो नेटल का डंक है उसके अंदर मिथेनोइक अम्ल होता है और टमाटर में ऑक्सैलिक होता है। नींबू में एसिटिक नहीं होता, सिट्रिक अम्ल होता है और सिरका में एसिटिक अम्ल होता है। ठीक है, तो ये दोनों जो है अगर एक दूसरे को चेंज कर दे तो दोनों ठीक हो जाएँगे, बट अब इसमें टेबल में सेकंड और थर्ड दोनों ठीक हैं, तो इसका राइट आंसर आपका सी हो जाएगा। उपास्थि के वलय कहाँ उपस्थित होते हैं? तो कंठ में उपास्थि के वलय उपस्थित होते हैं। रंध्र तब खुलता है जब, तो रंध्र कब खुलता है? रंध्र खुलता है जब इसे प्रकाश संश्लेषण के लिए कार्बन डाइऑक्साइड की आवश्यकता होती है और पानी जो है वो द्वार कोशिकाओं के अंदर जाता है। ठीक है, पानी द्वार कोशिकाओं के अंदर जाएगा तो जो रंध्र है वो कैसे, वो क्या हो जाएँगे? रंध्र जो है वो खुल जाएँगे। उसके बाद नेक्स्ट देखिए, क्वेश्चन नंबर फाइव है, इसमें आंसर आपका क्या रहेगा? सेकंड और जो थर्ड है वो ठीक है, तो सी इसका राइट आंसर है। Rings of cartilage are present in throat. Stomata opens when, stomata कब ओपन होगा? When it need carbon dioxide for photosynthesis and water flow into guard cell. D जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, एक एथलीट को दौड़ने से काफ़ी अंतराल के बाद एक व्यापक कसरत सत्र के दौरान मांसपेशियों में ऐंठन का सामना करना पड़ा, ऐसा इस कारण हुआ। तो किस कारण हुआ? क्योंकि जब दौड़ने, दौड़ते समय जो है मांसपेशियों में पूरी तरह से ऑक्सीकरण नहीं होता है, जिसकी वजह से लैक्टिक अम्ल बनता है, तो लैक्टिक अम्ल का निर्माण और ऑक्सीजन की कमी। इसको ध्यान से देखेंगे, आकातीजन नहीं है ये, ऑक्सीजन की कमी आएगा, ऑक्सीजन है ये। ग्राही प्राय हमारी ज्ञानेंद्रियों में स्थित होते हैं, ग्रा-, घ्राण ग्राही उपस्थित होते हैं। तो कहाँ उपस्थित होते हैं घ्राण ग्राही? हमारे नाक में उपस्थित होते हैं। निम्नलिखित में से कौन सी एक अनैच्छिक क्रिया नहीं है? अनैच्छिक क्रिया नहीं है बताना है, तो चबाना जो है वो एक अनैच्छिक क्रिया नहीं है। किसी लेंस के प्रकाश किरणों को अभिसरित या अपसरित करने की क्षमता इस पर निर्भर करती है, तो जो क्षमता होती है वो क्या कहलाती है? किसी लेंस की प्रकाश किरणों को अभिसरित या अपसरित करने की क्षमता वो उसकी किसके ऊपर डिपेंड करती है? उसकी फोकस दूरी पे डिपेंड करती है। जब बिंब को अवतल दर्पण के फोकस के भीतर रखा जाता है तो प्रतिबिंब दर्पण के पीछे एक बड़ा बनता है, प्रतिबिंब की प्रकृति क्या होगी? तो प्रतिबिंब जो है उसकी प्रकृति आभासी होगी और सीधे, सीधा होगा। जब प्रकाश की किरणें आंख में प्रवेश करती हैं तो अधिकांश अपवर्तन होता है, तो कॉर्निया के बाहरी सतह पर अधिकांश अपवर्तन होता है। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर एट, तो एट का आंसर आपका बी हो जाएगा, फॉर्मेशन ऑफ लैक्टिक एसिड होता है। When after a huge gap from running suffered muscle cramp cramps during an extensive workout session. Receptors are usually located in sense organs. Olfactory receptor कहाँ प्रेजेंट होते हैं? नोज में। Which is following is not an involuntary action, तो नॉट एन इनवॉलेंट्री एक्शन क्या है? चूइंग जो है वो इनवॉलेंट्री एक्शन नहीं है। The ability of a lens to converge to diverge light rays depends on, तो किसके ऊपर डिपेंड करती है? फोकल लेंथ के ऊपर। ठीक है, power is depend on focal length, P is equal to one by F. When an object is kept within the focus of a concave mirror, an enlarged image is formed behind the mirror. The nature of image are, तो नेचर कैसा है इमेज का? Virtual and erect. When light rays enter the eye, most of the reflection occur at, तो रिफ्लेक्शन, मोस्ट ऑफ रिफ्लेक्शन कहाँ होता है? Outer surface of the cornea. Next देखिए अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, दृष्टि दोष से पीड़ित व्यक्ति दूर की वस्तुओं को तो स्पष्ट देख सकता है लेकिन पास की वस्तुओं को स्पष्ट रूप से नहीं देख पाता है, तो इस दोष का संभावित कारण क्या है? तो इस दोष का संभावित कारण क्या है कि अभिनेत्र लेंस की जो वक्रता है उसमें कमी आ जाती है और नेत्र गोलक जो है वो लंबा हो जाता है। नेक्स्ट देखिए, अपशिष्ट निपटान के निम्न में से कौन सी विधि पर्यावरण की दृष्टि से कम अनुकूल मानी जाती है?
अपशिष्ट निपटान की, तो ठीक है, इसमें देखिए क्वेश्चन नंबर फोर्टीन हो गया हमारा। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, अपशिष्ट निपटान की कौन सी विधि पर्यावरण की दृष्टि से सबसे कम अनुकूल मानी जाती है? तो कौन सा हो जाएगा? भस्मीकरण हो जाएगा। उसके बाद है, इसमें कौन सी विशिष्टता जैव निम्नीकरणीय पदार्थों से संबंधित है? तो जैव प्रक्रियाओं द्वारा टूटना जैव जो है निम्नीकरणीय पदार्थों से संबंधित है, क्योंकि इसके अंदर जो बैक्टीरिया होते हैं वो जो भी मैटर होता है, जैसे केले के छिलके हैं, सब्जियों के छिलके हैं, इस तरह की चीज़ों को क्या करते हैं, उनको, उनका अपघटन कर देते हैं, तो जैविक प्रक्रियाओं के द्वारा वो टूटते हैं। उसके बाद नेक्स्ट देखिए, प्रश्न सत्रह से लेकर बीस तक दो कथन दिए गए हैं और एक अभिकथन ए, दूसरा कारण है। तो ए बी सी डी में से इन प्रश्नों के सही उत्तर देने हैं। तो ए और आर दोनों सत्य हैं और अभिकथन की सही व्याख्या है तो कारण, तो ए आंसर हो जाएगा। सही व्याख्या नहीं है तो आंसर बी। सी है ए सत्य है लेकिन आर असत्य है। डी है ए असत्य है लेकिन आर सत्य है। उसके बाद नेक्स्ट देखिए, अभिकथन है पोटाशियम ऑक्साइड एक उभयधर्मी ऑक्साइड है, तो ये जो है पोटाशियम ऑक्साइड उभयधर्मी नहीं होता है, तो ये गलत हो गया। धातु ऑक्साइड जो अम्ल और क्षार दोनों के साथ अभिक्रिया करते हैं उन्हें उभयधर्मी ऑक्साइड के नाम से जाना जाता है, तो ये ठीक है। तो आपका अभिकथन जो है वो गलत है और ये ठीक है, तो आंसर क्या हो जाएगा? आंसर जो है डी हो जाएगा। ठीक है, इस तरह से कि देखिए ए असत्य है लेकिन आर सत्य है, तो आंसर क्या होगा? आंसर डी होगा। नेक्स्ट जो है question number fourteen, A person with an eye defect can see distant object clearly but cannot see nearby object distinctly. The possible cause of this defect is due to the decrease in curvature of the eye lens, elongation of eyeball. Next देखिए क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है, which of the following method of waste disposable disposal is considered as least environmental friendly? तो इसमें क्या आ जाएगा? इंसिनरेशन। क्लियर। नेक्स्ट देखिए, which of the feature relate with biodegradable substance, तो break down broken down by biological process. Question number seventeen, assertion reason, potassium oxide is an amphoteric oxide, तो ये गलत है। And metal oxide which react with both acids as well as base are known as amphoteric oxide, तो ये आंसर डी हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर एटीन, मनुष्य में वृद्धि हार्मोन की कमी बौनेपन के कारण बनती है। ठीक है, तो ऐसा नहीं है, ये गलत है आपका। नहीं, ये वृद्धि हार्मोन की कमी बौनापन का कारण बनती है, तो ये ठीक है। और वृद्धि हार्मोन अग्नाशय द्वारा स्रावित होते हैं, तो पीयूष ग्रंथि द्वारा स्रावित होते हैं, ये गलत है। तो आंसर क्या हो जाएगा? सी हो जाएगा। अवतल दर्पणों का उपयोग वाहन व्यापक दृश्य क्षेत्र प्राप्त करने के लिए किया जाता है, तो ऐसा नहीं है, ये गलत है। जब कोई वस्तु अवतल दर्पण के फोकस के भीतर होती है तो एक विवर्धित यानी बड़ा प्रतिबिंब बनता है, तो ये ठीक है, तो आंसर डी हो जाएगा। नेक्स्ट है, आहार श्रृंखला में सामान्यतः चार पोषी स्तर से अधिक चरण नहीं होते हैं, तो ये ठीक है। और क्यों होते हैं चार पोषी स्तर से अधिक, क्यों नहीं होते हैं? क्योंकि प्रत्येक पोषी स्तर पर ऊर्जा का ह्रास होना इतना अधिक होता है कि चौथे पोषी स्तर के बाद उपयोगी ऊर्जा की मात्रा बहुत ही कम रह जाती है, तो ये बिल्कुल ठीक है। इसका जो एक्सप्लेनेशन है, कारण है, वो बिल्कुल इसको एक्सप्लेन कर रहा है, तो आंसर हमारा ए हो जाएगा।
Question number 18 English medium में देखेंगे, deficiency of growth hormone in human being leads to dwarfism, तो ये बिल्कुल ठीक है। Growth hormone is secreted by pancreas, ये गलत है, पिट्यूटरी ग्लैंड से सिक्रीट होता है ग्रोथ हार्मोन, तो ये जो है आपका आंसर सी हो जाएगा। Concave mirror are use to get wider field of view in vehicles and when object is within, uh, focus of a concave mirror then get enlarge image, तो ये गलत है और ये ठीक है, तो आंसर क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा। ठीक है, क्योंकि व्हीकल्स में जो लगता है वो वाइडर फील्ड के लिए वो कॉनकेव नहीं कॉन्वेक्स मिरर लगता है। क्वेश्चन नंबर 20 है, food chains generally do not consist of more than 4 trophic level, बिल्कुल ठीक है। And why, because there is a loss of energy at each trophic level and very little usable energy remains for after 4 trophic level. ठीक है, तो आंसर क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा। उसके बाद है क्वेश्चन नंबर 21 है, लोहे की कीलों को कॉपर सल्फेट के घोल में डुबाया जाता है, आप कैसे सिद्ध करोगे कि यहाँ रासायनिक परिवर्तन हुआ है? अपने उत्तर के दो कारण जो है आपको लिखने हैं। Iron nail are dipped in copper sulfate solution. How will you prove that chemical changes has taken place? Support your answer with two reasons. तो इसका आंसर हो जाएगा iron nails become brownish in colour. ठीक है, आयरन नेल कैसी हो जाएंगी, ब्राउन कलर की हो जाएंगी। Blue colour of copper sulphate change to green. और केमिकल रिएक्शन, आप यहाँ पे केमिकल रिएक्शन भी दे सकते हो, अदरवाइज ये दो रीज़न आपके सफिशिएंट रहेंगे। लोहे की कीलें भूरी हो जाती हैं, तांबे के सल्फेट का रंग जो है क्या हो जाएगा, नीला रंग हरा हो जाता है, और या फिर इसकी रासायनिक अभिक्रिया आप दे सकते हो। अगला क्वेश्चन है, draw a well labelled diagram of human neuron. ठीक है, मानव तंत्रिका कोशिका का क्या करना है, नामांकित चित्र आपको बनाना है। तो यहाँ से इसका आंसर करेंगे ह्यूमन न्यूरॉन। ठीक है, तो ये मानव तंत्रिका कोशिका का चित्र है, इसमें ये क्या हो जाएगा, केंद्रक हो जाएगा, ये आपका कोशिकाएं हो जाएगा, डेंड्राइट हो जाएगा, क्लियर। और उसके बाद यहाँ पे आपका तंत्रिकाक्ष हो जाएगा, एक्सोन को क्या बोलते हैं, तंत्रिकाक्ष, और लास्ट में, अ, तंत्रिका का अंतिम सिरा नर्व एंडिंग्स हो जाएगा। इसको द्रुमिका, डेंड्राइट को क्या लिखोगे, द्रुमिका। तो ये जो है आपका चित्र हो जाएगा, और ये आप इसे बहुत फैमिलियर हो तो इसलिए आप इसको कर सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव मस्तिष्क के उस भाग का नाम लिखिए जो निम्न कार्यों से उत्तरदायी है। तो दिल यानी हृदय का धड़कना मेडुला, सोचना यानी सेरिब्रम, शारीरिक संस्थिति और संतुलन बनाए रखना क्या होगा, सेरिबैलम, रक्तचाप के लिए कौन जिम्मेवार है, मेडुला। इंग्लिश मीडियम में देखेंगे, name the part of the brain which is responsible for following action. तो बीटिंग ऑफ हार्ट क्या होगा, मेडुला। थिंकिंग के लिए cerebrum, maintaining posture and balance cerebellum, and blood blood pressure क्या रहेगा, मेडुला। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 23 है, name the sodium compound which is used for removing permanent hardness of water. Permanent hardness of water जो है कौन सा कंपाउंड है जिसकी वजह से निकलती है, वॉशिंग सोडा होता है। और neutralising excess acid in stomach. Answer देखते हैं।
तो देखिए जल की जो स्थायी कठोरता है उसको दूर करने में धोने का सोडा यानी वॉशिंग सोडा, आमाशय की अम्ल की अधिक मात्रा को उदासीन करने के लिए किसका प्रयोग करते हैं? बेकिंग सोडा, ठीक है, baking soda, sodium hydrogen carbonate. Next देखिए question number twenty four, question number twenty four है, जलीय जीवों की श्वास दर स्थलीय जीवों की अपेक्षा अधिक जो है द्रुत क्यों होती है? Why rate of breathing in aquatic organisms is much faster than terrestrial organisms? Answer करेंगे, the amount of dissolved oxygen is fairly lower in water than air and also that aquatic organism like the fishes obtain oxygen from water present in the dissolved state. तो पानी में जो घुली हुई ऑक्सीजन की मात्रा है वो हवा से काफ़ी कम होती है और जलीय जीवों जैसे मछलियाँ पानी में घुली हुई ऑक्सीजन, जो पानी में घुली ऑक्सीजन है उसी से ऑक्सीजन प्राप्त करती हैं। अगला क्वेश्चन है, name the respiratory pigment in human being and where it is present. Next है, मनुष्य में श्वसन वर्णक का नाम बताइए और यह कहाँ उपस्थित होता है। ठीक है, तो ये हीमोग्लोबिन होता है श्वसन वर्णक और ये आरबीसी में उपस्थित होता है। अगला क्वेश्चन है ट्वेंटी फिफ्थ का एक, किस दृष्टि दोष में क्रिस्टलीय जैसे दूधिया और धुंधला हो जाता है, जो क्रिस्टलीय लेंस है, और इसका इलाज कैसे किया जा सकता है? In which eye defect crystalline lens become milky and cloudy, how this can be treated. तो इसका आंसर हो जाएगा मोतियाबिंद, कैटारेक्ट बाय सर्जरी एंड मोतियाबिंद का जो है सर्जरी द्वारा इलाज किया जा सकता है। अथवा में क्वेश्चन दिया गया है, विक्षेपण को परिभाषित करें, विक्षेपण के परिणाम स्वरूप क्या प्राप्त होता है। ठीक है, define dispersion, what is obtained as a result of dispersion. The splitting of light into components colour is called dispersion. Spectral, spectrum of जो कलर है VIBGYOR as a result of dispersion. तो प्रकाश का उसके घटकों में, घटक रंगों में विभाजन को क्या कहते हैं? प्रकीर्णन कहा जाता है। और प्रकीर्णन के परिणाम स्वरूप रंगों का स्पेक्ट्रम विबग्योर जो है वो दिखाई देता है। तो इस तरह से आप उनके कलर याद कर सकते हो, violet, indigo, blue, green, yellow, orange and red. Next question number twenty six है, गैस जेड वायुमंडल की ऊपरी परतों में पाई जाती है, यह एक घातक जहर है लेकिन सभी जीवित प्राणियों के लिए आवश्यक है। उन्नीस सौ दशक के, के दशक में इस गैस की मात्रा में तेजी से गिरावट आई है। तो गैस जेड को पहचानना है और ये सभी जीवित प्राणियों के लिए आवश्यक क्यों है और इस गैस के परत के ह्रास के कारण बताने हैं। Gas Z is found in upper layer of the atmosphere, is a deadly poison but is essential for all living beings. ठीक है, आपको जो गैस जेड है उसको आइडेंटिफाई करना है, why it is essential for living beings and state the cause for the depletion of this gas layer. तो गैस कौन सी हो जाएगी? ओजोन गैस है and it shield the surface of earth from UV radiation from sun. Ozone, और किसकी वजह से इसका ह्रास हो रहा है, किसकी वजह से ये लेयर डिप्लीट हो रही है? सी एफ सीज की वजह से। तो आ, हिंदी मीडियम में देखेंगे, ओजोन यह पृथ्वी की सतह को सूर्य की पराबैंगनी विकिरण से बचाती है। ठीक है, ये आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट देखिए, खंड स दिया गया है, इक्कीस से तैंतीस लघु उत्तरीय प्रकार के प्रश्न है। ट्वेंटी सेवन, जल के वैद्युत अपघटन में एनोड और कैथोड पर एकत्रित होने वाली गैस का नाम बताइए। ठीक है, तो एनोड पर कौन सी गैस एकत्रित होती है? ऑक्सीजन। और कैथोड पर कौन सी होती है? हाइड्रोजन। प्रत्येक इलेक्ट्रोड पर एकत्रित गैस के अनुपात जो है आपको लिखना है। तो हाइड्रोजन और ऑक्सीजन का अनुपात होता है टू इस टू वन की रेशियो में पाए जाते हैं। ठीक है, वो एकत्रित होते हैं। उसके बाद इसका रासायनिक समीकरण आपको लिखना है। सेक्शन सी दिया गया है, in the electrolysis of water name the gas collected at cathode and anode. तो एनोड पे कौन सी गैस? ऑक्सीजन। कैथोड पे हाइड्रोजन। एंड रेशियो क्या रहेगा? What is the ratio? That is hydrogen and oxygen का रेशियो टू डबल अमाउंट में हाइड्रोजन रहेगी एंड ऑक्सीजन रहेगी, तो ratio two is to one हो जाएगा। Write the chemical equation for the above reaction. तो रिएक्शन जो है आप यहाँ से करेंगे, टू एच टू ओ जब इलेक्ट्रिसिटी की प्रेजेंस में टूटेगा तो दो हाइड्रोजन एंड वन जो है ऑक्सीजन मॉलिक्यूल रिलीज होता है, इसीलिए हाइड्रोजन वो कितने अमाउंट में होती है? डबल अमाउंट में होती है। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट है, दी गई अभिक्रिया लोह और मैग्नीज जैसी धातुओं के निष्कर्षण की प्रक्रिया को दर्शाती है। कारण बताइए कि उपरोक्त अभिक्रिया को थर्मिट अभिक्रिया के रूप में क्यों जाना जाता है। तो ये कौन सी रिएक्शन दिखाई गई है? ये थर्मिट अभिक्रिया के, के दिखाई गई है। एंड उपरोक्त अभिक्रिया में उपचयित और उप, उपचयित और अपचयित पदार्थ की पहचान करें। ठीक है, अपचयित और ये चमित नहीं है, चयित है, अपचयित और उपचयित पदार्थ की पहचान करनी है। और एल्यूमिनियम का उपयोग थर्मिट अभिक्रियाओं में अधिमानतः क्यों किया जाता है, इसका एक कारण आपको बताना है। The given reaction shown in the process to extract the metal like iron and manganese. Give reason why the above reaction is known as thermite reaction and identify the substance oxidized and reduced in the above reaction. तो इसमें क्या हो रहा है, ये जो है रिड्यूस हो रहा है मैंगनीज से और ये एल्यूमिनियम से एल्यूमिनियम ऑक्साइड जो बन रहा है ये इसके अंदर ऑक्सीडेशन हो रहा है। क्लियर है। उसके बाद give a reason why aluminium is preferably use in thermite reaction. तो आंसर हो जाएगा this is an exothermic reaction. ये कैसी रिएक्शन है? एक एक्सोथर्मिक रिएक्शन है। This is exothermic process that release heat along with its end product. Iron produce in this cycle is in liquid state और मोल्टन स्टेट। ठीक है, and thermite reaction is utilised for the welding of rails. तो वेल्डिंग में उसको जो है काम में लाया जाता है। इसके अलावा इसका प्रयोग जो मशीन के टूटे भाग होते हैं उनकी वेल्डिंग करने के लिए भी किया जाता है। तो इसमें एम एन ओ टू जो है वो रिड्यूस हो रहा है और एल्यूमिनियम ऑक्सीडाइज हो रहा है, एम एन ओ टू का अपचयन हो रहा है और एल्यूमिनियम जो है ऑक्सीकृत होता है। Aluminium has a high affinity for oxygen and it readily remove oxygen from oxides of less reactive metal. Aluminium की ऑक्सीजन के लिए उच्च अभिरुचि होती है, हाई एफिनिटी होती है और यह कम अभिक्रियाशील धातुओं के ऑक्साइड से ऑक्सीजन को आसानी से इसलिए क्या करता है, हटा देता है, इसलिए इसका उपयोग थर्मिट रिएक्शन में किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन है, मानव पाचन तंत्र में निम्न में से प्रत्येक की भूमिका जो है वो आपको सूचीबद्ध करनी है। लार, एमिलेज, पित्तरस और दीर्घरोम, इनकी क्या भूमिका है।
List the role of each of the following in human digestive system, salivary amylase, bile, bile juice and villi. तो आंसर रहेगा इट ब्रेक डाउन, सबसे पहले स-, जो है salivary amylase, it break down starch into simple sugar, तो ये स्टार्च को किसमें तोड़ देता है, सरल शर्करा में तोड़ता है, ठीक है। उसके बाद बाइल जूस है, it break down the large fat globules into smaller globules, तो यह बड़ी वसा की गोलियों को छोटी गोलियों में तोड़ देता है। एंड थर्ड है villi, it increase the surface area of absorption of food, तो यह भोजन के अवशोषण के सतह क्षेत्र को बढ़ा देता है। अगला प्रश्न है, मानव मस्तिष्क के मुख्य तीन क्षेत्रों के नाम बताइए और प्रत्येक का आपको एक कार्य लिख। Question number thirty, name the major three regions of human brain and write one function of each. तो क्या रहेगा, सबसे पहला है फोर ब्रेन, तो main thinking part of the brain like hearing, smell, sight. Mid brain involuntary action control करता है, रिफ्लेक्स एक्शन कंट्रोल करता है। एंड हैंड ब्रेन जो है वो posture, balance of body, involuntary action, यानी अग्रभाग मस्तिष्क का मुख्य सोचने वाला हिस्सा, सुनना, सूंघना, देखना। मध्य मस्तिष्क यानी अनैच्छिक क्रियाएं, प्रतिबिंब क्रियाएं, ठीक है, जो रिफ्लेक्स एक्शन होती हैं, ठीक है, अनैच्छिक क्रियाएं और प्रतिबिंब नहीं होगा, प्रतिवर्ती क्रियाएं हैं, ठीक है, प्रतिवर्ती क्रियाएं जो होती हैं फास्ट और सडन रिएक्शन, जिनको मेरुरज्जु कंट्रोल करती है। एंड उसके बाद रहेगा पिछला मस्तिष्क यानी शरीर का संतुलन, मुद्रा और अनैच्छिक क्रियाएं जो है वो इसके द्वारा कंट्रोल की जाती हैं। अगला क्वेश्चन है नंबर थर्टी वन, अवतल दर्पण द्वारा प्रतिबिंब बनना दर्शाने के लिए प्रकाश किरण आरेख बनाइए जब कोई बिंब स्थित है। क्लियर है? तो ए बी सी आप देखेंगे दर्पण के फोकस और वक्रता केंद्र के बीच, अनंत पर और दर्पण के वक्रता केंद्र पर। इंग्लिश मीडियम में रहेगा ड्रॉ रे डायग्राम, आपको ड्रॉ करने हैं by a concave mirror between focus and centre of curvature at infinity and at centre of curvature of the mirror. तो आंसर ही हो जाएगा, ठीक है। इस तरह रे डायग्राम बना लेंगे तो बिटवीन सी एंड एफ जो है ये दिया गया है, उसके बाद इस तरह से और इस तरह से, तो जो, अ, इमेज बनेगी वो कहाँ बनेगी, बियॉन्ड सी बनेगी। उसके बाद नेक्स्ट देखिए सेकंड है फोकस पे यानी इन्फिनिटी पे, इन्फिनिटी पे इस तरह से कहाँ पे बनेगी इमेज, वो फोकस पे बनेगी। उसके बाद सी पे अगर रखी हुई है तो सी पर ही बनेगी, रियल होगी और इन्वर्टेड होगी। तो सारी इमेज कैसी हैं, ये रियल हैं और इन्वर्टेड हैं। नेक्स्ट देखिए अगला क्वेश्चन है, समतल दर्पण द्वारा बने प्रतिबिंब की तीन विशेषताएं आपको सूचीबद्ध करनी है। List the three characteristics of image formed by plane mirror. तो प्लेन मिरर किस तरह की इमेज बनाएगा, वर्चुअल होती है, इरेक्ट साइज होती है, इरेक्ट इमेज होती है, same size as of object, same distance as object from mirror, laterally inverted. आभासी सीधा प्रतिबिंब बनता है, वस्तु के समान आकार का होता है, दर्पण से वस्तु जितनी दूरी पर उतनी ही दूरी पर बनता है और पार्श्व रूप से उल्टा होता है।
नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर थर्टी टू है, draw a ray diagram to show the refraction of a light through triangular glass prism. तो ग्लास प्रिज्म में से रे डायग्राम का आपको रिफ्रैक्शन का रे डायग्राम बनाना है, उसमें आपको मार्क करना है angle of incidence, angle of emergence, angle of deviation. What would happen if instead of a ray a beam of white light fall on the prism. अगर जो है एक रे की बजाय अगर एक वाइट लाइट उसके ऊपर पड़ेगी तो क्या होगा, and give reason of this phenomena that occur in this case. Hindi medium में देखेंगे, एक त्रिभुज जो है कांच के प्रिज्म के माध्यम से प्रकाश किरण के अपवर्तन को दर्शाने हेतु एक किरण आरेख बनाएँ और उस पर आपतन कोण, निर्गत कोण, विचलन कोण चिन्हित करें। यदि किरण के स्थान पर श्वेत प्रकाश की किरण प्रिज्म पर पड़े तो क्या होगा, इस स्थिति में घटित होने वाली घटना का कारण जो है आपको बताना है। तो ये आंसर हो जाएगा। कुछ इस तरह का आपको डायग्राम बनाना है। तो ये इंसिडेंट रे होगी, ये जो है एमरजेंट रे है, तो ये एंगल ई नॉर्मल के साथ ये एंगल आई, और अगर इनको पीछे बढ़ाया जाएगा तो ये एंगल जो है एंगल डी हो जाएगा, डेविएशन एंगल यानी विचलन कोण। अगर सात रंगों का प्रकाश जो, अगर सफ़ेद प्रकाश इस पर पड़ेगा तो सात रंगों का एक बैंड, बैंड या स्पेक्ट्रम में विभाजित हो जाता है। अपवर्तन होता है। सफ़ेद प्रकाश के विभिन्न रंगों की अपवर्तन माध्यम से अलग-अलग गति होती है, इसलिए वे प्रिज्म के अंदर ही क्या होते हैं, विभिन्न कोणों से मुड़ जाते हैं। When light split into the band of, when light, white light, ठीक है, white light split into the band of seven colour, spectrum बन जाएगा विबग्योर का, डिस्पर्जन होगा। Different colour of white light have different speed, अलग-अलग कलर की अपनी एक स्पीड होती है, and in the refracting medium so they bend through different angle inside the prism, और वो प्रिज्म के अंदर अलग-अलग एंगल से क्या करेंगे, मुड़ जाएँगे, जिसकी वजह से हमें फिर विबग्योर दिखाई देता है। नेक्स्ट देखिए, अपवर्तन के नियम बताने हैं और प्रतिबिंब की प्रकृति के आधार पर उत्तल और अवतल लेंस के मध्य जो है एक अंतर लिखना है। तो अपवर्तन के नियम क्या हो जाएँगे, आपतित किरण, अपवर्तित किरण और दो माध्यम के संपर्क सतह पर आपतन बिंदु पर अभिलंब जो है वो सभी एक ही तल में होते हैं, बहुत आसान है ये। और आपतन कोण का साइन और अपवर्तन कोण के साइन का अनुपात जो है वो हमेशा स्थिर होता है और इसे क्या कहा जाता है, स्नेल का अपवर्तन नियम भी कहा जाता है। उसके बाद है आधार, प्रकृति के आधार पर उत्तल और अवतल लेंस के मध्य अंतर बताना है। तो अवतल लेंस जो है क्या रहेगा, हमेशा आभासी और सीधा, और उत्तल लेंस क्या रहेगा, वास्तविक और उल्टा प्रतिबिंब बनता है। ठीक है, state laws of refraction and write one difference between concave and convex lens on the basis of nature of image. तो यहाँ से आप इसका आंसर कर लेंगे। Incident ray, refracted ray and normal to the interface of two media at the point of incidence all line same plane. The ratio of the sine of angle, uh, of incidence to the sine of angle of refraction is constant and इसको क्या कहते हैं, स्नेल्स लॉ। एंड डिफरेंस क्या हो जाएगा, concave concave lens always virtual and erect image, convex lens real and inverted image. इसके बाद देखिए खंड द जी दिया गया है, प्रश्न संख्या चौंतीस से छत्तीस जो है दीर्घ उत्तरीय प्रश्न रहेंगे और ये पाँच पाँच नंबर के प्रश्न आपके रहने वाले हैं। एक विद्युत को पदार्थ डब्ल्यू के जलीय विलयन से प्रवाहित किया जाता है, तब यह वियोजित होकर एक अन्य पदार्थ एक्स और एक गैस वाई उत्पन्न करता है। गैस वाई का उपयोग पदार्थ जेड के निर्माण में किया जाता है, जिसका उपयोग पीने वाले जल के जीवाणुओं को मुक्त करने के लिए किया जाता है। डब्ल्यू एक्स वाई जेड की पहचान करनी है, इसके पदार्थों को निर्माण को दर्शाने के लिए रासायनिक समीकरण लिखना है और जेड का एक उपयोग और लिखना है आपको।
ठीक है। और उसके अलावा इंग्लिश मीडियम में देखेंगे, when electricity is pass through an aqueous solution of substance W, decompose हो जाता है एक्स और वाई में, वाई एक गैस है and gas Y is further used for manufacturing of substance Z which is used to make drinking water free from germs. Identify W, X, Y and Z and write the chemical equation representing formation of substance namely X, Y and Z. Write one more use of substance Z. तो इसमें W जो हो जाएगा वो क्या है, W हमारा यहाँ पे है NaCl, X जो बनेगा यहाँ पे वो क्या है NaOH, Y जो गैस है वो क्लोरीन गैस है और Z जो बनेगा वो ब्लीचिंग पाउडर बनेगा, CaOCl2 इसका फॉर्मूला रहेगा। इक्वेशन क्या होगी, NaCl plus water क्या बनेगा, NaOH plus Cl2 plus hydrogen, ठीक है। सबसे पहले ये रिएक्शन हो जाएगी क्लोर अल्कली प्रोसेस वाली। उसके बाद कैल्शियम हाइड्रोक्साइड से जब हम इस क्लोरीन गैस को पास करवाएँगे तो ये कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड बनेगा एंड जो क्लोरीन गैस है उसका उपयोग जो है ब्लीचिंग एज ए जो जर्म इन्फेक्टेंट्स है उनको मारने के लिए किया जाता है। एंड इसका अनदर यूज़ क्या होगा, any one use of bleaching powder, that is bleaching dirty clothes in the laundry, ठीक है, यानी कपड़े जो है कपड़े धोने में गंदे कपड़ों को ब्लीच करना। इसके अलावा कपास उद्योग में कपास और लिनन के लिए ब्लीचिंग एजेंट का के रूप में इसका प्रयोग किया जाता है। तो कोई एक, आ, यूज़ आपको लिखना है तो इनमें से कोई एक आप लिख सकते हो, ठीक है, दो यूज़ आपको दिए गए हैं। उसके बाद इसके और में दिया गया है बेकिंग सोडे से प्राप्त रासायनिक यौगिक जल की कठोरता को दूर करने के लिए किया जाता है, तो यौगिक को पहचानना है तो कौन सा होता है, सोडियम कार्बोनेट, ठीक है, आ, बेक, जो बेकिंग सोडे से बनता है सोडियम कार्बोनेट। एक यौगिक क्रिस्टलीय रूप में प्राप्त होता है, बताइए कि वह यौगिक अम्लीय है, क्षारीय है, उदासीन प्रकृति का, अपने उत्तर की पुष्टि भी कीजिए। तो क्या है, N A two C O three plus ten H two O, तो क्या बनेगा N A two C O three ten H two O, ten क्या है यहाँ पे क्रिस्टलन का जल है। यह प्रकृति में कैसा होता है, क्षारीय होता है, क्यों, क्योंकि इसे बेकिंग सोडे को गर्म करने के बाद प्राप्त किया जाता है। उसके बाद अगला है उदासीनीकरण को आपको परिभाषित करना है और एक उदाहरण भी देना है। इंग्लिश मीडियम में देखेंगे, एक केमिकल कंपाउंड, ठीक है, which is obtained from baking soda is used in removing hardness of water. आपको बताना है तो क्या हो जाएगा, वॉशिंग सोडा हो जाएगा। किस, किस तरह से इसको बनाया जाता है। State whether this compound is acidic और बेसिक, तो बताना है एसिडिक है या बेसिक है। And, uh, justify your answer and define neutralization reaction, give an example also. तो ये इसका आंसर हो जाएगा सोडियम कार्बोनेट, ये इसकी रिएक्शन और ये इसके जो है क्या हो जाएगा बेसिक इन नेचर, ठीक है, क्योंकि इसको हीट करके, अ, किया जाता है। Neutralization reaction that is the reaction of an acid and base to give salt and water, और ये इसकी रिएक्शन हो जाएगी, बहुत सिंपल है, ठीक है। तो ये जो है क्रिस्टलाइजेशन रिएक्शन हिंदी में किसी अम्ल की क्षार के साथ अभिक्रिया, उससे लवण और जल का निर्माण होता है।
Question number thirty five, first A, उस प्रक्रिया का नाम लिखिए जिसका उपयोग हरे पौधे अपना पोषण प्राप्त करने के लिए करते हैं। इस प्रक्रिया के लिए आवश्यक कच्चे पदार्थों की सूची भी बनानी है। पादपों में इस प्रक्रिया के समय होने वाले तीन चरण जो है वो आपको लिखने हैं। आंसर रहेगा, क्वेश्चन रहेगा इंग्लिश मीडियम में, name the process which is used by green plants to obtain their nutrition, list the raw material required for this process and write three events that occur during this process in plants. तो बहुत इंपॉर्टेंट है ये जो है क्वेश्चन आपका। तो आंसर देखेंगे, ठीक है। फोटोसिंथेसिस, इसमें क्या क्या चाहिए, sunlight, chlorophyll, water, carbon dioxide, ठीक है। और बी में सबसे पहले क्या होगा, इवेंट्स क्या होंगे, पहले एब्जॉर्प्शन होगा of light energy by chlorophyll, then conversion of light energy to chemical energy and splitting of water molecule into hydrogen and oxygen and reduction of carbon dioxide into carbohydrate. Hindi medium में देख लेंगे तो प्रोसेस क्या है, प्रकाश संश्लेषण, क्या क्या चाहिए, सूर्य का प्रकाश, क्लोरोफिल, पानी, कार्बन डाइऑक्साइड। पहला स्टेप होगा क्लोरोफिल द्वारा प्रकाश ऊर्जा का अवशोषण, प्रकाश ऊर्जा का रासायनिक ऊर्जा में रूपांतरण और जल अणुओं का हाइड्रोजन और ऑक्सीजन में विखंडन, कार्बन डाइऑक्साइड का कार्बोहाइड्रेट में अवतरण, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, name the organs that form the excretory system in human being and describe in brief how urine is produced in the human body. मानव उत्सर्जन तंत्र बनाने वाले अंगों के नाम बताइए और मानव शरीर में मूत्र का उत्पादन किस प्रकार होता है, संक्षेप में वर्णन आपको करना है। तो आंसर रहेगा kidney, ureter, urethra and urinary bladder. और जो है किडनी कैसे यूरिन फॉर्मेशन कैसे होता है, the kidney filter unwanted substances from the blood and produce urine to excrete them. There are three main steps of urine formation, glomerular filtration, reabsorption, secretion. These process ensure that only waste and excess water are removed from the body. Hindi medium में देखेंगे, किडनी मूत्रवाहिनी, मूत्रमार्ग और मूत्राशय। किडनी रक्त से अवांछित पदार्थों को छानती है और उन्हें बाहर निकालने के लिए मूत्र का निर्माण करती है। मूत्र निर्माण की तीन प्रक्रियाएं हैं, कौन कौन सी, ग्लोमेरुलर निस्यंदन, ठीक है, पुनः अवशोषण और स्राव। ये प्रक्रियाएं सुनिश्चित करती हैं कि केवल जो अपशिष्ट और अतिरिक्त पानी है वही शरीर से बाहर निकाला जाए, नहीं तो क्या हो जाता है, अगर सही पदार्थ बाहर निकलता है तो पुनः अवशोषण कर लिया जाता है, क्लियर। और ग्लोमेरुलस से क्या किया जाता है, उसको फिल्टर किया जाता है। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स है, निम्नलिखित के कारण जो है वो स्पष्ट करने हैं। तो खतरे का संकेत लाल रंग के क्यों होते हैं, किसी अंतरिक्ष यात्री को आकाश नीले रंग का क्यों दिखाई देता है, सफ़ेद प्रकाश एक प्रिज्म द्वारा सात रंगों में क्यों विक्षेपित होता है, तारे टिमटिमाते हैं और एक सामान्य आंख पच्चीस सेंटीमीटर से निकट रखी वस्तु को स्पष्ट रूप से देखने में असक्षम है क्यों। तो यहाँ से आप इंग्लिश मीडियम में क्वेश्चन देख सकते हो, ठीक है। तो आंसर देखते हैं। तो खतरे के निशान जो है रेड कलर के क्यों होते हैं, danger mark, because the wavelength of red light is the longer longest in visible light, so the red colour is scattered the least by air molecule of the atmosphere and therefore it can reach to a longer distance. Atmosphere क्यों दिखाई नहीं देता, because There is no atmosphere containing air in the outer space to scatter light, कोई एटमॉस्फेयर नहीं है। And dispersion of white light into made up of seven band of colour each having different wavelength. And atmospheric refraction जो है ट्विंकलिंग ऑफ स्टार के लिए हो जाएगा। और व्हेन फिफ्थ का आंसर रहेगा when the eye is focus to a closer object the ciliary muscles are strained. पच्चीस सेंटीमीटर से नज़दीक जब हम चीज़ें लेकर आते हैं तो सिलरी मसल स्ट्रेन्ड हो जाती हैं and the focal length of eye lens decrease because of some reason the eye is not able to decrease the focal length beyond a limit. और एक लिमिट के बाद हमारी जो आई है, मसल्स हैं, वो एडजस्टेबल नहीं होती, पावर ऑफ अकोमोडेशन उनके अंदर नहीं होती। तो यहाँ से आप जो है हिंदी मीडियम में सारे क्वेश्चंस के आंसर यहाँ से आप एक बार पढ़ लेंगे, बाकी मैंने समझा दिया है आपको, ठीक है। तो ये इसका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव नेत्र के निम्नलिखित भागों के कार्य लिखने हैं, दृष्टिपटल, परितारिका, अभिनेत्र लेंस, पुतली और दृक् तंत्रिका। Write down the function of the following part of human eye, retina, iris, eye lens और प्यूपिल, ऑप्टिक नर्व। तो यहाँ से आंसर करेंगे। सबसे पहले देखेंगे रेटिना, ठीक है, लाइट सेंसिटिव लेयर है and that consist of numerous nerve cells, it convert image formed by the lens into electrical impulse, ये इसका मेन फंक्शन हो जाएगा। आयरिस जो है एक डार्क मस्कुलर टिश्यू है, रिंग लाइक स्ट्रक्चर है behind the cornea and the colour of the iris actually indicate the colour of the eye. Colour eye का कलर किसकी वजह से होता है? आयरिस के कारण होता है। आई लेंस क्या है? बिहाइंड द प्यूपिल होता है, transparent structure called lens and by the action of ciliary muscles it change its shapes to focal light on the retina. Retina पे फोकल लेंथ जो है उसको एडजस्ट करने के लिए आई लेंस होता है। प्यूपिल है small opening in the iris, जो छोटा सा गोला होता है उसको प्यूपिल कहते हैं। Its size is controlled with the help of iris. It control the amount of light enter the eye. Eye में कितनी लाइट एंटर कर होगी वो कौन डिपेंड, किसके ऊपर डिपेंड करता है? साइज ऑफ द प्यूपिल पे। ऑप्टिक नर्व है, it transmit visual information from the retina to the brain, ठीक है। यहाँ से हिंदी मीडियम में दिया गया है। सबसे पहले है रेटिना, क्लियर। तो यह जो है जो लेंस के द्वारा बनाई गई छवि है उनको विद्युत आवेगों में बदलता है। आयरिस जो है आंख के रंग को दर्शाता है। नेत्र लेंस आकृति बदलकर प्रकाश को रेटिना पर केंद्रित करता है। पुतली जो है आंख में प्रवेश करने वाली मात्रा को नियंत्रित करती है। ऑप्टिक तंत्रिका यह रेटिना से मस्तिष्क तक जो दृश्य जानकारी होती है उनको भेजती है, संप्रेषित करती है। नेक्स्ट जो है खंड ई दिया गया है, प्रश्न संख्या सैंतीस से उनतालीस स्रोत आधारित और केस आधारित बेस्ड प्रश्न है। इनमें आपको एक आंतरिक विकल्प भी दिया गया है। तो धातु जो है एक ऐसा तत्व है जो आसानी से इलेक्ट्रॉन खो देता है, तो इसको आप एक बार पढ़ लेंगे, बहुत ईजी है। ए बी सी डी चार जो है आपके धातु दिखाई गई हैं, जल के साथ अभिक्रिया है, ए की कोई नहीं है, बी की तेजी से, सी की बहुत धीमी गति से और डी बहुत तेजी से। तो इसमें देखिए फर्स्ट क्वेश्चन क्या है, कौन सी धातु अपने लवणीय विलयन से सी को विस्थापित कर सकती हैं? तो पहले इंग्लिश मीडियम में क्वेश्चन देख लेते हैं। तो ये आपका इंग्लिश मीडियम में क्वेश्चन हो जाएगा, ठीक है। ये इसके जो है आंसर रहेंगे, क्वेश्चन हो जाएंगे, ठीक है। Just a minute. Which metal can displace C from a salt solution, which metal can displace B, and which metal is likely to be displaced by C, why?
सो इसमें आ जाएगा कौन सी धातु अपने लवणीय विलयन से सी को सी को कौन डिस्प्लेस करेगी? तो सी को जो है बी और डी डिस्प्लेस कर सकती है क्योंकि बी फास्ट रिएक्शन है और डी विग्रस रिएक्शन है। उसके बाद नेक्स्ट देखिए, कौन सी धातु अपने लवणीय विलयन से बी को विस्थापित कर सकती है? तो बी को विस्थापित करने के लिए कौन सी होगी? वो विग्रस वाली कर सकती है। तो डी जो है, यानी ये बहुत रिएक्टिव मेटल है, बहुत ही क्रियाशील धातु है, इसीलिए ये बी को डिस्प्लेस कर सकती है। क्लियर? अब तीसरा क्वेश्चन क्या है, कौन सी धातु सी द्वारा विस्थापित होने की संभावना है और क्यों? तो सी जो है वो किसको कर सकती है? सी जो है वो ए को कर सकती है, क्योंकि सी तो कुछ रिएक्टिव है लेकिन ए बिल्कुल नहीं है, नन है ना, तो ए बिल्कुल नहीं है, तो इसीलिए ए जो है वो सी को कर सकती है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, दी गई तालिका के आधार पर धातुओं को बढ़ती अभिक्रियाशीलता का सही क्रम में लिखना है, इंक्रीजिंग ऑर्डर में लिखना है इसको। तो सबसे कम कौन सी है? A, then C, then B और लास्ट में डी। उनकी जो है ये वाटर के साथ अभिक्रिया दिखाई गई है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर थर्टी एट है, तो आप इसको एक बार अच्छे से पढ़ लेंगे, इसमें कोई खास नहीं दिया गया। क्वेश्चन देखते हैं जो ये ऊपर दिया गया है, देखिए कि सोचे समझे हाथ हटा लिया, कट पर दबाव डाला, तो इस तरह के क्वेश्चन आपके किससे होते हैं? प्रतिवर्ती क्रियाओं से होते हैं। तो उपयुक्त क्रिया क्या कहलाती है, ग्राही का क्या कार्य है, उपयुक्त स्थिति में घटित जो है घटनाओं के अनुक्रम को लिखना है, और एक संवेदनशील पादप में गति होने के तरीके और हमारे हाथ में गति होने के तरीके जो है उनमें क्या अंतर है, यानी हमारे हाथ में गति हो रही है और एक जो जैसे छुई मुई का प्लांट है, टच मी नॉट प्लांट, उसमें अगर गति हो रही है तो उनके मध्य क्या अंतर है, ये बताना है। इसका आंसर आप यहाँ से भी देख सकते हो इंग्लिश मीडियम में, ठीक है, वैसे तो हम कर ही चुके हैं, ये फोर्थ का हो जाएगा। उसके बाद देखिए थर्टी एट क्वेश्चन आप यहाँ से देख सकते हो, इसको एक बार पढ़ लेंगे। What is this above action known as, what is the function of receptor in the body, trace the sequence of event, and what is the difference between the ways in which movement takes place in a sensitive plant and movement in our hand. आप करेंगे इसका आंसर। तो सबसे पहला ये ये रिएक्शन जो हमने पढ़ी, एकदम से हाथ हटा लेना, वो क्या कहलाता है? रिफ्लेक्स एक्शन या रिफ्लेक्स क्रिया या प्रतिवर्ती क्रिया आप लिखेंगे। रिफ्लेक्स क्रिया की बजाय क्या लिख लेंगे हिंदी में? प्रतिवर्ती क्रिया। सेकंड है, they detect the signal and then send them to the brain in the form of electrical signals. वे संकेतों का पता लगाते हैं और फिर उन्हें मस्तिष्क में विद्युत संकेतों के रूप में भेज देते हैं। उसके बाद आपको सारे इवेंट्स लिखने हैं, तो स्टिमुलस सेंसरी न्यूरॉन को देगा, स्पाइनल कॉर्ड के पास जाएगा, फिर मोटर न्यूरॉन के पास, फिर इफेक्टर मसल्स के पास, and then response action. Clear? यानी उत्तेजना होगी तो संवेदी न्यूरॉन जो है उनके पास जाएगा, देन स्पाइनल कॉर्ड यानी मेरु रज्जु, मोटर न्यूरॉन यानी आप लिख सकते हो इसके अंदर संवेदी तंत्रिका, इफेक्टर मांसपेशी, और क्या हो जाएगा लास्ट में प्रतिवर्ती क्रिया, प्रतिक्रिया क्रिया हो जाएगी। उसके बाद है डिफरेंस क्या है, सेंसिटिव प्लांट जो है, movement in sensitive plant are tropic and, तो इसमें लिख देंगे movement in sensitive plants are tropic और nastic movement and movement of our hand is under the control of nervous system. तो संवेदनशील पौधों में गति या तो ट्रॉपिक या नेस्टिक होती है, जो हमारे गति हाथ की गति होती है वो तंत्रिका तंत्र के नियंत्रण में होती है। क्लियर है? तो ये इसका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, क्वेश्चन दिया गया है, नीचे दिए गए आंकड़ों को अध्ययन कीजिए जिसमें तीन अवतल दर्पण है एल एम एन, इनकी फोकस दूरी और उनके सामने स्थित बिंब की सापेक्ष दूरी दी गई है। एल जो है फोकस दूरी दस है, बिंब की दूरी पच्चीस है। एम जो है फोकस दूरी पंद्रह है और बिंब की दूरी तीस। एन फोकस दूरी बीस है और बिंब की दूरी जो है वो कितनी है, दस है। उसके बाद ये इंग्लिश मीडियम में आपको डाटा दिया गया है, डाटा को आप देख सकते हो, ठीक है। फोकल लेंथ कॉन्केव मिरर में और उसकी ऑब्जेक्ट डिस्टेंस दी गई है। तो इसमें आपसे पूछा है उपरोक्त प्रकरणों में से किसमें दर्पण द्वारा बने प्रतिबिंब का आकार बिंब के आकार से छोटा होगा? तो इससे छोटा किसमें रहेगा, ये एल में रहेगा, ठीक है, एल वाले मिरर में, क्योंकि वो ऑब्जेक्ट कहाँ पे रखा है, वो जो है फोकल लेंथ आपकी है फोकस के बाद सी, देखिए दस पे क्या है, यहाँ पे अगर मिरर रखा हुआ है तो अगर आप देखोगे तो ये फोकस हो गया दस पे, और बीस पे क्या हो गया, सी हो गया, और पच्चीस पे रखा है यानी यहाँ पे कहीं रखा है, तो अगर बियॉन्ड सी रखा है तो इमेज कहाँ बनेगी, बिटवीन सी एंड एफ बनेगी और स्मॉल साइज़ की बनेगी, क्लियर है, छोटे साइज़ की बनेगी, तो इसका आंसर आपका एल हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, प्रकरण दो में बने प्रतिबिंब के दो गुणों की सूची बनानी है, तो दो में भी कैसा प्रतिबिंब बनेगा, इसमें रियल होगा, इन्वर्टेड होगा, सेम जो है कैसा रहेगा, ये ऑब्जेक्ट डिस्टेंस सी पे है ना तो सेम साइज का रहेगा, समान आकार का होगा, उल्टा होगा और वास्तविक रहेगा, ठीक है, वास्तविक रहेगा और उल्टा होगा, real and inverted and same size, क्योंकि ये किस पे रखा हुआ है, ये सी पे रखा हुआ है। अगला क्वेश्चन है, दर्पण एन द्वारा बने प्रतिबिंब की प्रकृति और आकार क्या है, अपने उत्तर की पुष्टि के लिए किरण आरेख खींचिए। तो इसमें देखिए, यानी ये कहाँ पे रखा हुआ है, फोकल लेंथ तो बीस है और ऑब्जेक्ट दस पे है, यानी अगर फोकल लेंथ जो है इसकी यहाँ पे बीस है और ऑब्जेक्ट यहाँ पे रखा है तो फोकस और पोल के बीच में रखा हुआ है, फोकस और जो पोल है उसके बीच में, तो ये क्या बनेगा, ये सीधा होगा, ठीक है, बहुत बड़े साइज का होगा। तो यहाँ से आप इसका आंसर देख सकते हो, ठीक है। उसके बाद देखिए इसका नेचर क्या होगा, थर्ड का वर्चुअल एंड इरेक्ट रहेगा, साइज मैग्नीफाइड, आभासी और सीधा, आकार बढ़ा हुआ, इस तरह का इसका रे डायग्राम बन जाएगा फोकस और पोल के बीच में, यहाँ पे कहीं पीछे बिहाइंड द मिरर बनेगा। अगला प्रश्न है, कोई बिंब जो है 10 सेंटीमीटर फोकस दूरी के अवतल दर्पण के ध्रुव से 15 सेंटीमीटर की दूरी पर स्थित है, इस प्रकरण में प्रतिबिंब की स्थिति आपको बतानी है। 10 सेंटीमीटर क्या है, एफ है, अवतल दर्पण है और पोल से 15 सेंटीमीटर की दूरी पर स्थित है, यानी ये एफ और सी के बीच में हो गया, भाई 10 सेंटीमीटर एफ हो गई और 15 सेंटीमीटर पर रखा हुआ है, तो एफ और सी के बीच जो है बीच में कहीं है, ठीक है ना, बीच में है, तो आपको बताना है। तो यहाँ से आप इसके इंग्लिश मीडियम के क्वेश्चन सारे देख सकते हो, ठीक है, जिनके आंसर हम कर चुके हैं और समझ भी चुके हैं। लास्ट क्वेश्चन देखते हैं।
तो देखिए इसमें मिरर कौन सा है, कॉनकेव मिरर है। क्लियर। एफ क्या है, माइनस टेन, माइनस में रहेगा क्योंकि कॉनकेव है तो हमेशा फोकल लेंथ माइनस में, यू हमेशा माइनस में, वी हमें निकालना है, मिरर फॉर्मूला लगा देंगे, बहुत सिंपल है। वी की वैल्यू यहाँ से निकाल लेंगे, वी हमारा आ गया माइनस थर्टी। ठीक है, तो यहाँ पे जो, अ, इमेज है, प्रतिबिंब है, वो कहाँ बनेगा, in front of the mirror at a distance of thirty centimetre from the pole of the mirror. Pole से किस तरफ बनेगा, सेम साइड बनेगा और जो है थर्टी सेंटीमीटर डिस्टेंस पे होगा। क्लियर। तो हमने सारा कंप्लीट क्वेश्चन जो है समझ लिए हैं। अगर आपको किसी भी क्वेश्चन में किसी भी तरह का डाउट हो तो आप पूछ सकते हो। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को ज़रूर से लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को कीजिए सब्सक्राइब। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care, bye bye.